17 के अभियर्थी इस वक्त यहाँ पर मौझूद है इनकी भरती प्रक्रिया कब से शुरू हुई थी उसके बाद अभी तक रिजल्ट आउट क्यू नहीं हो पाया है बीच में कौन सा जगडा पड़ गया है आईए इनी की जुबानी जान लेते हैं सबस्वागत है आपका दिवे हिमाचल में अभिषकार जी जी सर आज जेवाइटी पोस्कोड 817 के अभियर्थी यहां पर पहुंचे हैं फिल्हाल किसे अभी तक मुलाकात कर चुके हैं और विस्तार से थोड़ी सी अपनी समस्या के बारे में जानकारी दीचे नमस्कार में हम अभी जैसे सुबा से आये हैं सुबा साथ वजे निकलाए थे और काफी दू-दू से आये हैं कांगड़ा से विलास्पू से चंबा से चंबा से वकई बंद्या हैं तीस्ता से भी आये हैं हमारा एक्चुली यह कि जो आईजवाइटी 817 है वो 2020 में 700 पोस्ट कोड था उसको कनवर्ट करके 817 में किया 817 में नोटिफिकेशन निकलती है उसके बाद देन 21 मार्च को पेपर होता है 2020 को एक जुलाई को रिजल्ट आयता है उसके बाद टाइपिंग स्टार्ट होती 4 जुलाई इसको चो जुलाई के बाद फिर स्टे लगता है हाई कोट में जो भी लिट सीजन आया हाई कोट का उसमें आया जो लिटिकेशन फ्री है उसको प्रसस को चला दी जाए अब वो प्रसस चला वो सब कुछ हुआ डोकुमेंटेशन हो जाती है अब एक अगर्स से लेके 30 अगर्स तक अभी 2022 में अब हमारा एक इनी वेदन है सरीश सरकार से भी इन जितने से भी बात की सर ने बोला कि हमारा काम करेंगे अब देखते कितना काम होता है जाए ठीक है क्योंकि काफी अर्से से आप यह मांग कर रहे हैं रिजल्ट आउट हो जाना चाहिए फिल्हाल यह पेच कहां पर फसा है रिजल्ट आउट क्यों नहीं हो पा रहा है यह तो हमें भ 556 का हाई कोट से आया था वो तो हाई कोट का डीसिजन है आप यह हम भी जानते सब जानते हैं कि नयाएपालिका सब का धिया देहान रहतिया हमारा भी रखा ध्यानूने जिर विनको लगा उनका ठीक लगा उससाब्स नहीं दिया Constitution के हिसाब से हमने कभी कुछ नहीं बोला उसके वारे में हम इतना चाहते हैं कि आगे जो प्रोसेस चल रहा है कि जिसमें भी गौवर्मंट के जितनी सीठों में ज़ल्ट देना जितना करना चाहती है बस हमें पदाब चले कि हम नदी के किस पार में यह तैर गए हैं यहां फिनाद डूप चुके हैं चलिए ठीक है अभी फिलहाल रिजल्ट आउट होने का कितने अभी हर्थी यहां पर इंतजार कर रहे हैं यह कुल कितनी संख्या है आपके चोड़ सो एक पोस्ट हैं उसके लिए और हम चालते कि हमारे यह बस जल निकले यह वला चोड़ो पर तमाम भड़तियां शरकाल की ओर चे निकाली जाती है उसके बाद यह देखने में आता है कि कोड की ओर से लगाया जाता है फिर सालों सालों तक वो मामले कोड में चलते हैं यूवां के उपर इसका किस तरह का पड़ रहा है आप यह देख लो कि यूवां पर क्या इंपक्ट कर रहा है जब वो चार जे वे इस अभी तक आई तिंग अभी तख चार या पांच कोड आ चुके हैं जो एक और इसी डूरेशन में एक कभी रिजल्ट अब आया नहीं है आप खुद सोचो कि अगर आपको को दो यूद आप को घर में खाने के लिए नहीं हो तो किस इस चुसमें होागे तो किस सु्चशन में में घुस आपने काम व Edwards का करना चाहिए कुछ तो पढ़ागे तर्फां कर चुके हैं अहां पर सरकारी अधिकारियों से भी और बाकी मंतरीगनों से खर हम बात करें में आज शर्वें सर से काफी आश्वाशन दी है कि आपका काम होगा रोच इसтов हमारे, डता काछीए जा जाए जा मैंरा हम यह नwork के समय के लिए को मैंने साथ Σाथ पूरी बात है वोगा हम आज रिस्पांस अज मिला है और किस तरह से इस पूरी बात को देखी रहे हैं मैं आप रिस्पॉंस तो आने वाला टाइम ही बताएगा गले दो तीन दिन की हमें क्या रिस्पॉंस मिलता है कमिशन की तरफ से क्या गाइड लाइन आती है रिजल्ट वो निकालते हैं कि नहीं निकालते हैं क्योंकि जेओ आती 1830 पिशले 3 जाल से फसा हुआ है ऐसा नहीं कि अगर मान लो यह को लिटिकेशन बोलते हैं जेओ एक नौसो तीन का रिजल्ट यह नहीं निकाल पा रहे हैं 5949 का result यह नहीं निकाल पा रहे हैं कभी एक stay होता है दूसरा stay होता बार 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 यह सारी चीज़ें चल रहे हैं तो इसे harassment बहुत जाद़ ہो Away है तो इसलिए हम चाहते हैं कि खाल्यास्माइंट को बंद्किया है क्योंकि जल्दी ही जैसा की साथ आप兩 से उठाये रहे एक वर ना में हлед एक हड़ताल धब करी हम चार से पांथी लगा दिछ दिन रात वहां पर हमारे साथ साथ रुके हैं तो बसे हो चाहब जब तक हैं कि जबांड कर सकते हैं और जब तक नहीं आएगा तब तक हम यह डिमांड करते रहेंगे अच्छा पोस्कोड पांसो छबन का कितना इंपक्ट इस भरती में देखते हैं मैं अब यह तो हमें नहीं मालूम क्यूंकि इस बहुत ही लौ वाली बाते हैं तो यह तो जो लौ फिसर वगारा जो सारे वो हमें चीजों क कि क्लारिटी देंगे तो हमें इसमें कुछ भी क्लारीटी नहीं न गई हमिर्प लौड हमें बतारा है कि हमारे रिजल्ट क्योंडिय हो रहा है अगर हो रहा है तो mandate क्लारिटी हमें चाहिए कि इस चीज़ के लिए बीले हो रहा है और इतने टाइम तक होगा तो हमें 기자 और फिर अंत में रिजल्ट आउट नहीं किया जाता है जिस वज़ा से यह काफी ज़्यादा परिशान हो जाते हैं कुछ एक लड़किया भी इस वक्त हमारे साथ यहां पर मौझूद है जानना चाहेंगे फिलहाल इनकी ओर से भी इसमें क्या कुछ कहना है बस मैं हम तो यहीं मतलब नए वे कैंसे निका लिए वो उसमें भी वहीं वाले बच्चे होंगे तो उसे अच्छा है तो हमारा रिजल्ट जितना जल्दी आता है हमारे उतना ही अच्छा है नहीं तो अगर डिले करते हैं फिर कोड़ आफ कंड़क्त में फजाएगा फिर हम और नेक्स चले जा हों तो मतलब मुझे एक-दू साल मतलब हो चुका है तैयारिया करते हुए तो अब इसली होता ही है सब का अपना-पना सिस्टम होता है मेरा अलग होगा तो होती है सबको प्राब्लम होती है तो हम तो यहीं चाहते हैं आप देखो स्टूड़न लाइट में ज्यादा तो अब देखो मेंiger कितना टाहिस पिर्स उलग जारी है है इस समय ने काम उसका नहीं है कोई कि हमारा फाइनल हो जाता यूँकि देखव वहीं पूस्ट पूर्ड है और बीश्न सर्फ लार चsoever चलेगा ना तो आटसुस्तारा साइब दो 팀 है फिर 939 है फिर उसके बाद जाके 965 है तो बच्चा क्या ही करेगा बताओ आप ही बताओ हमें ठीक है अब बहुत बहुत शुक्रिया हमसे बात करने के लिए अभी फिलहाल यहां पर देखा जा सकता है जेओ आई टी पोस्कोर्ड की जितनों की भी हम बात कर ले कुछ ना कु तो कब तक यह इसी तरह से बिरोजगार बैठे रहेंगे वो भी तब जब इन्हों ने एक तरह से ये भी ठान लिया हो कि कमीशन इनका लगभक लिया हो ही चुका है महद रिजल्ट का इनका इनका भी यहां पर इंतजार हो रहा है सरकार की ओर से हर बार आशवासन यहां पर कर पहुंचे हुए हैं चलिए अगर करमचारी वर्गों की बात करें तो उनकी अपनी समस्याइं चली हुई हैं लेकिन दूसरी और ये विरोजगार युवा भी हैं जो पर लिक कर मेहनत कर रहे हैं दिन रात एक कर देते हैं कि किसी तरह से एंट्रां स्ट्रेस क्लियर हो सके लेकिन उसके बावजूत भी अगर दर्बदर की ठोकरे इने खानी पड़े तो फिर भरतिया निकालने का ही क्या फाइदा है तो फिर मिलेंगे नई ख़बर के साथ देखे